नमस्ते इससे पहले भी मैं आया था फेस्बूक लाइव में लेकिन शायद साउंड का प्रॉब्लम था इसके लिए मैं फिर से आया हूं सबसे पहले I would like to wish everyone इस चुटी में आपने सब अपने परिवार के संग बिताया होगा अपने फैमिली के संग बिताया होगा I want to again wish everyone of you all हमने EDC के तरफ से चुटी अनॉंस्मेंट किया for our new year for Gorilla हमें लगा कि अगर हम EDC में रहेकर अपना ही कल्चर को हम हम प्रमोट नहीं करेंगे अपना ही एतिहास को हम प्रमोट नहीं करेंगे अपना ही आइडेंटिटी को हम प्रमोट नहीं करेंगे तो इसका अच्छा मेसेज नहीं जाता है इसी के लिए इस बार हमने अपने बुईसू के लिए बिजू के लिए संग्रायन के लिए संक्रा अच्छे तियोहार के टाइम समय बिताएंगे तो एक तब भी बड़ेगा थांसा भी बड़ेगा और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है I am very happy that बहुत सालों के बाद पहले बार इतने अच्छे तरीके से हमारा बुईसू, बीजू, हमारा चरोबा, हमारा गोरिया इतने अच जगे में इस बार हमने हर जोनल और सब्सुनल को हमने एक-एक्षा रॉपया दिया 44 सब्सूनल से हमने 44 lakhs रुपया दिया कि आप अपनी एरिया में अच्छे तरीके से अपना बुईशू और अपना संक्रान, संग्रायन और गरिया करें अगले साल अगर ठीक रहा तो हम एक नहीं हर सब डिविजिन को 3-3 लाग देंगे क्योंकि जब हम अपना कल्चर, अपना तियोहार को, फेस्टिवल को हम सेलिब्रेट करते हैं तो हम एक मेसेज भी भेज रहे हैं कि हमारा एक एतिहासिक तृपरा बहुत पुराना राज्य है बहुत पुराना देश था और हमारा एक एतिहास है उसको हमें प्रमोट करना चाहिए not only in Tripura but across the Northeast and across India हमारा ये जो state है इसका बहुत पुराना culture है और ये एतिहासिक culture को हमें खोना नहीं है हाँ नया जमान आ रहा है हमें नया technology को accept करना चाहिए लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता है कि हम अपना अस्तित्व अपना इतिहास अपना culture और अपना सोच को बदल दे second चीज है मैं यहां में I've come for Facebook live and मैं दो या तीन चीज बोलना चाह रहा था सबसे important बात है कि बहुत लोगों ने मुझे कहा है कि महराज या बुबागरा प्रद्योत आप आने वाले दिन में क्या करेंगे मैं सबको एक बात बहुत clearly बोलना चाहता हूँ एक बहुत clear policy निकल रहा है सामने सबको दिखाई पड़ रहा है कि तिप्रा मौथा को और अपने तिप्रासा को कैसे divide किया जाए divide आदमी लोग तीन तरीके से कर सकते हैं एक होता है direct divide जो आप किसी के खिलाफ प्रोपगेंडा करके करते हो पैसा देखे करते हो कहीं में conspiracy शडियंत्र करके करते हो और जो आज देखा जा रहा है कि बहुत जगे में अपने ही तिप्रासा को लेकर तिप्रासा को divide करने का कोशिश किया जा रहा है लेकिन मैं अपने पूरे तिप्रासा को especially जो हमारे young generation है मैं आपको बोलना चाहता हूँ ये पुराना त्रुपुरा नहीं है ये एक नया त्रुपुरा है this is a new त्रुपुरा हम लोग इतने आसानी से बेखूफ नहीं होने वाले है तो जो लोग हमें divide करके divide and rule करके हमारे उपर राज फिर से करना चाहते हैं जैसे हो रहा था उनसे आपको बच के रहना है मैं अपने तिप्रा मौथा के लीडर्स को भी बोल रहा हूँ मुझे थोड़े दिन पहले एक message आया था आप अगर उजेंता पैलेस में आमने सामने बुबागरा के हो या selfie में आते हो या मेरे संग इधर उधर घूमते हो इसका ये मतलब नहीं है कि आप leader है आप leader तभी है जब आपका खुद का कामी आपका खुद का गाउं आपका खुद का ब्लॉक आपको स्विकार करे कि आप leader है आपने दोभा के लिए काम किया है अगर आपको लगता है कि आप महराजा के सामने आसपास घूमके आप अपने लोगों को बोलेंगे क्योंकि मैं महराजा का आदमी हूँ, मैं leader हूँ ऐसा आप leader नहीं बन सकता अगर आपको leader बनना है तो पहले अपने कामी में अपने ब्लॉक में साधारन warrior बनके काम करो VIP culture को छोड़ो और जब election का time आएगा तो ticket उनी को मिलेगा जो locally ब्लॉक से काम कर रहा था आपको ticket नहीं मिलने वाला है क्योंकि आप महराजा के आमने सामने घूमते हो और आपका selfie आता है या photo आता है पहले अपने area में काम करो काम का नतीज़े निकालो और उसके बाद आप आकर दोफा के लिए lead करने के लिए बात करो सबसे पहले हमको worker बनना है warrior बनना है थांसा को तोड़ने के लिए बहुत conspiracy चल रहा है आज भी मैंने देखा है कि कहीं में joining हुआ है ठीक है जाना है अब जाइए लेकिन जो लोग आज से एक साल पहले दो साल पहले तीप्रा लैंड दिमान कर रहे थे आज उसी party में प्रोब्लम है वो आपका खुद का प्रोब्लम है लेकिन अपना ideology को छोड़के उस party में join करना जो तीप्रा लैंड को मानता ही नहीं स्विकारी नहीं करता है वो बहुत बड़ा धोका है अपने दोफा के साल अगर आप अपने party में खुश नहीं हो घर में बैठ जाओ अगर आप अपने नेता से खुश नहीं हो घर में बैठ जाओ लेकिन उस party में join करना जो आपका सम्विधानिक अधिकार को ही स्विकार नहीं करता जो कहता है कि आपका जो demand है वो हम कभी होने नहीं देंगे उसी party में join करने से आप अपने दोफा के सांग गद्दारी कर रहे हो मैं आपको एक example देता हूँ बहुत area में बहुत लोग शायद अपनी leader से खुश नहीं है इसका ये मतलब नहीं है कि आप दूसरे party में जाओ जहां में आपका तीप्रा लैंड या greater तीप्रा लैंड का demand कोई माननी के लिए तैयार नहीं है हाँ बहुत टाइम मैं अपनी देश के government से खुश नहीं हूँ कभी-कभी मैं शायद हमारे prime minister के policy से खुश नहीं हूँ इसका ये मतलब नहीं है कि मैं पाकिस्तान जाकर हाथ मिलाओ हिंदुस्तान को government को नीचे दिखाने के लिए ये एक policy होता है आप अंचुरिक party से खुश नहीं इसका ये मतलब नहीं कि आप उस party में join करें जहां में आपका greater tipra land या tipra land का demand को कभी-भी स्विकार नहीं किया जाएगा आप आज leader कैसे बने हो आप locally leader कैसे बने हो आप इसके लिए बने हो क्योंकि आपने अपने लोगों को बोला है कि हम आपका greater tipra land या tipra land demand को center तक ले जाएगे लेकिन आप उसी party में join करोगे जो वो demand को मानता ही नहीं तो आपका अपने दोफा के संग धोका ही तो हुआ सच बात बोल रहा हूँ आज मुझे देख लो मैंने national party छोड़ा congress क्यों क्यों कि मैं अपने लोगों को जूट नहीं बोल सकता था आज मेरे पास भी बहुत offer आया है national party join करने के लिए आज मेरे पास भी बहुत offer आया है अच्छे अच्छे post में जाने के लिए आज मेरे पास भी बहुत offer आया है आराम से जिन्दगी बिताने के लिए लेकिन मैं आज भी अपना लिए नहीं सोच कर अपना तीप्रासा के लिए fight कर रहा हूँ मुझे भी सब कुछ मिल सकता है मुझे भी property मिल सकता है मुझे भी pad मिल सकता है तबी भी मैं आज अपने बारे नहीं सोच कर हमारा next generation है उसके बारे सोच रहा हूँ और मैं compromise नहीं करूँगा मैं ने अभी तक जो कहा है मैं आज फिर से कहने वाला हूँ जब तक हमको हमारा writing में हमारा constitutional solution नहीं मिलता है तब तक हम कोई भी national party के संग alliance नहीं करेंगे अगर कोई national party ने हमको writing में हमारा demand स्विकार नहीं किया तो ये छोटा सा चिकॉन सा तिप्रा मौथा पार्टी अकिला लड़े गया लेकिन आप सब तिप्रा सको इस्पेशली youth को मैं बोल रहा हूँ मैं fight क्यों कर रहा हूँ मैं किसके लिए fight कर रहा हूँ आपको मैं क्यों अपील करता हूँ fight करने के लिए next generation के लिए मैंने sacrifice क्यों किया है जिनका जिन्दगी जाना था उनका जिन्दगी तो गया आराम से गया लेकिन आज अगर हम लोग एक नहीं हुए आज हम लोग एक आवाज में हमने दिल्ली में बात नहीं किया आज तीप्रासा आप जितेंदर चौधरी हो सकते हो आप रेवतित रुपड़ा हो सकते हो आप जिश्नु करता हो सकते हो आप प्रद्योत मानिकी हो सकते हो लेकिन अगर आज हम लोग दिल्ली जाकर अपना आवाज एक आवाज एक प्लाटफॉर्म में हमने दिल्ली को नही बोला कि तीप्राशा का प्रॉब्लम बहुत खराब है तब हमारा सेलूशन कभी नहीं मिलेगा एक बार अपना पार्टी के बारे नहीं अपने जाती के बारे सोचो और बहुत लोग एक अववा फेलाता है कि प्रद्योत मानिक्या बिंगॉली के खिलाफ है मैं आज तक मैंने बंगाली के खिलाफ मैंने कुछ नहीं किया है ना करोगा मैं भी हिंदू हूँ बहुत लोग बोलता है कि आप हिंदू बंगाली के खिलाफ है मैं भी हिंदू हूँ और मैं हिंदू बंगाली के खिलाफ कभी नहीं जा सकता लेकिन मैं ऐसा हिंदू हूँ जो मुसल्मान को भी प्यार करता है मैं ऐसा हिंदू हूँ जो बुदिस्ट को भी आदर करता है मैं ऐसा हिंदू हूँ जो कृष्चिन को भी सम्मान करता है मेरा हिंदू किसी और को नीचे दिखाने के लिए नहीं है मेरा हिंदू धरम किसी को नफरत करने के लिए नहीं है और ऐसे हिंदू मैं क्यूं हिंदू बिंगॉली के खिलाब जाओंगा आपने बहुत लोगों को चांस दिया आपने उन लोगों को चांस दिया जो बिंगॉली से सचमुद नफरत करते थे आपने उनको नेता बनाया आपने उनको मंतरी बनाया और जो परिवार ने बिंगली लैंविज को सम्मान दिया जो परिवार ने बंगलादेश में जब अत्याचार हो रहा था हमारे बंगाली हिंदु के साथ उनको पणा दिया है तृप्रा में आप उनीके फैमली के सदस्यों को बोल रहेगी यह पूर और आध दुगा प्रॉपगयंडा है कि हमें एक दूसरे से अलग करनी के लिए. ऐसे प्रॉपगयंडा में आपमत आही है कि आज मैं जो अपने लोगों से उनने के लिए कर रहा हूं आपके खिलाफ नहीं आउग कर रहा हूं मैं अपने तीपरा साथ को Constitutional Right देने के लिए अधिफाइट कर रहा हूँ मैं कभी नहीं बोल रहा हूँ कि आपको वापस बांगलादेश फीज देंगे मैं कभी ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको चैन से जीने नहीं देंगे मैं सिर्फ ये बोल रहा हूँ कि हमें हमारे तीपरा साथ को Constitution के अंदर जो और पावर है और समेधान के अंदर अधिकार है वो दीजिए मैं एक महराजा बीर बिक्रम जैसा आधुनिक तुरुपरा बनाना चाहता था मैं महराजा बीर बिक्रम जैसे एक आधुनिक तुरुपरा का सोच रखता हूँ आज भी जहां में हम सब शांती से जिये जहां में हमारा Constitutional Right भी बड़े और आपका Constitutional Right कोई नहीं छीने लेकिन ये politics ने ये politics के गंदिय राजनिती ने हमें दूर किया है मैं election जब भी होगा मैं अपने पूरे YTF Warriors को TWF Warriors को और तीप्रा मौथा के senior leaders को एक बात बोलना चाहता हूँ मैं ready हूँ और मैं ready इसके लिए हूँ क्यूंकि मैं अपने लोगों को धोका नहीं दे सकता मैंने आपको एक commitment दिया है और मुझे अपने लिए अब कुछ नहीं चाहिए मैं आप लोगों को धोका नहीं दे सकता इसके लिए I am ready for the one last right और जो लोग मौथा में नहीं आना चाहते हैं और जो लोग IPFT से दूसरे party में जोइन कर रहे हैं मैं आपको सिर्फ एक बात बोलना चाहता हूँ मेरे YTF को बोलना चाहता हूँ बुरी बदल को आप जाके मिलिए समझाईए और एक सांग होने का कोशिश कीजिए मैं अपने IPFT के लोगों को बोलना चाहता हूँ आप लोग भी मेरे समझाईए एक party दोनों बन जाते हैं अलग अलग party बनके एक दिमान रखने से क्या फाइदा दोनों एक party बन जाते हैं सब को कुछ मिलेगा तीपरासा को कुछ मिलेगा आप कब तक मंतरी रहोगे आप कब तक MLA रहोगे एक बार अपने लोगों के बारे बात करो लोगों का प्यार लोगों का आशिरवाद अगर हमारे संग रहा तो 70 साल के बाद एक मौका मिलेगा इस बार हमको अपना position रखने के लिए मैं आपको लास्ट चीज बोलना चाहता हूं इस गर्मी के टाइम में मेरे वाई टीएफ ने सब गाउं गाउं कामी कामी जाकर पानी डिस्टिब्यूट किया जहां तक मेरे पास रिपॉर्ट है रिपॉर्ट में आया है कि हमने अभी तक एक लाक बारा हजार लीटर पानी डिस्टिब्यूट किया है एक लाक बारा हजार लीटर पानी मतलब की आल्मोजद दोलाक बोतल पानी हमने हर गर में पानी पीने के लिए दिया है मुफ्त में दिया है, अपने पॉकेट से दिया है, YTF ने दिया, क्यों? क्योंकि YTF का काम दोफा के लिए है और मैं अपने senior leader से एक बात बोलना चाहता हूँ, हमेशा senior junior से को सिखाएगा वो दरकार नहीं है हमेशा youth senior को देखकर काम करेगा? नहीं, कभी-कभी senior को भी youth को देखकर काम करना चाहिए कभी-कभी senior को भी देखना चाहिए कि आज का youth कितना committed है और हमारे senior लोग को भी ये बात समझना चाहिए और कुछ-कुछ चीज अपने young generation, next generation से भी सीखना चाहिए मेरा ये message है, I am ready to fight for my people मैं ने आज तक धरम का राजनीती नहीं किया है मैंने आज तक नहीं देखा कि कौन मुसल्मान है, कौन Christian है, कौन Buddhist है, कौन Hindu है मैंने हमेशा तुप्रा का भला चाहा है मेरा ये fight अपने तीप्रासा के constitutional right के लिए है किसी का constitutional right चीनने के लिए नहीं है और मैं अपने बंगाली भाई को बोलना चाहता हूँ, बेहन को बोलना चाहता हूँ जो लोग आपको बोलते थे go back वही आज आज आपके, वही लोग बोल रहे हैं कि मैं खराब हूँ मैंने आज तक नहीं कहा आप लोगों को go back जो हमारे तीप्रासा गाउं में उसको ठीक करो हमने सिर्फ ये कहा कि हमारे गाउं में पानी दे दो मैंने कभी नहीं कहा कि आपके गाउं से पानी निकाल कर हमारे गाउं में दे दो आज ये जो propaganda है, ये जो divide and rule है वो बहुत गंदा political game है मैं आप सबको अपील करता हूं कि मैं अपने ग्रेटर तीप्रा लैंड मूब्मेंट से हटूंगा तो नहीं लेकिन आपका भी right कभी छीनूंगा नहीं जब तक मुझे writing में government of India assurance नहीं देता है ये national party assurance नहीं देता है कि इस demand का, इस movement का constitutional solution नहीं होगा तब तक मैं अकेला लड़ूंगा, मैं जानता हूं कि कोई नेता रहे या ना नेता रहे public मेरे साथ है and I am ready to fight, one last fight आपका प्यार, आपका आशीरवाद मेरे उपर रखिये और मैं ready हूं मर जाओंगा लेकिन अपने लोगों से, अपने भाईयों से, उसमें सब हैं सब हैं, कभी गद्दारी नहीं करूंगा, I love all of you all बेलाई बेलाई नहांबाई, कुलूंखा